नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। रिलायंस इंडस्ट्री के चेयरमैन और भारत के टॉप अमीर कारोबारियों में से एक मुकेश अंबानी का घर किसी महल से कम नहीं। मुकेश अंबानी का परिवार जिस घर में रहता है उस घर का नाम है एंटीलिया। कहा जाता है कि अटलांटिक महासागर के एक पौराणिक द्वीप के नाम पर इसका नाम एंटीलिया रखा गया। मुकेश अंबानी का घर दुनिया का सबसे महंगा घर भी कहा जाता है। ये बताया जाता है कि मुकेश अंबानी का घर इतना बड़ा है कि इसके अंदर 600 लोग काम करते हैं। Mumbai स्थित एंटीलिया की ऊंचाई 27 मंजिल है और यह घर करीबन 4 लाख स्क्वायर फीट में बना हुआ है। खास बात यह है कि घर के हर कमरे का इंटीरियर दूसरे से अलग दिखता है। एंटीलिया साल 2010 में बनकर तैयार हुआ था। उस समय पूरी दुनिया में इसे लेकर खूब चर्चा हुई थी। 27 मंजिल वाले इस घर में पहले 6 फ्लोर केवल पार्किंग के लिए बनाए गए हैं। घर में एक साथ एक सौ अड़सठ कारें पार्क की जा सकती हैं। पार्किंग के ऊपर वाले फ्लोर में 50 सीटर का सिनेमा हॉल बनाया गया है। उसके ऊपर आउटडोर गार्डन भी बनाया गया है। एंटीलिया को शिकागो में रहने वाले आर्किटेक्ट पार्किंसन ने डिज़ाइन किया है। इसे Australian construction company Langton Holding ने बनाया है। इसमें 3 हेलीपैड की सुविधा है। यह पहला ऐसा घर है जहां हेलीपैड है। मुकेश अंबानी अपने पूरे परिवार के साथ इस घर में रहते हैं। यहां सबके रहने के लिए अलग-अलग फ्लोर है। एंटीलिया में योग स्टूडियो, आइसक्रीम रूम और 3 से ज़्यादा स्विमिंग पूल हैं। घर में 9 लिफ्ट हैं और घर में एक स्पा और मंदिर भी है। आपको बता दें कि इस घर का डिज़ाइन इस प्रकार से बनाया गया है कि अधिकतम 8 रिक्टर स्केल के भूकंप के झटके को भी ये झेल सकता है। रिपोर्ट के अनुसार मुकेश अंबानी का घर 200 करोड़ डॉलर यानी कि करीबन 11,000 करोड़ रुपए की लागत से बना है। Mumbai शहर के बीच में स्थित मुकेश अंबानी की सपनों की हवेली 7 साल में बनकर तैयार हुई थी। पत्नी, बच्चे और मां के साथ मुकेश अंबानी टॉप फ्लोर से ठीक नीचे वाले फ्लोर पर रहते हैं। हम आशा करते हैं जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।